आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरीके से आप Azad Engineering IPO के Allotment Status को चेक कर सकते हो। जी हाँ, सचिन तेंदुलकर के निवेश वाली कंपनी यानी कि Azad Engineering IPO में धमाकेदार जो है वो एप्लीकेशन देखने को मिली है, यानी कि सब्सक्रिप्शन देखने को मिली है। और यहाँ पर GMP यानी कि ग्रे मार्केट प्रीमियम में भी काफ़ी अच्छा उछाल यहाँ पर देखने को मिला है। ऐसे में आज की इस वीडियो में हम जान लेते हैं कि Azad Engineering IPO का Allotment Status किस तरीके से जो आप चेक कर सकते हो। इसी के साथ में ग्रे मार्केट प्रीमियम कहां पर पहुंच चुका है। तो अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो यहां पर Azad Engineering IPO का grey market premium live update होता है। यहाँ पर जो है जितने भी आईपीओ होते हैं उन सभी के ग्रे मार्केट प्रीमियम अपडेट होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें Azad Engineering के बारे में तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि 440 पर जो है वो आईपीओ ग्रे मार्केट प्रीमियम पहुंच चुका है, यानी कि 524 रुपये जो है वो आईपीओ का प्राइस है और 440 रुपये जो है वो यहाँ पर प्रीमियम पहुंच चुका है, यानी कि ज़बरदस्त यहाँ पर कमाई हो सकती है। 80% से ज़्यादा तक का लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है, यानी कि सीधी भाषा में कहे तो यहाँ पर लोगों का पैसा डबल हो सकता है। चलिए तो बात कर लेते हैं कि किस तरीके से जो है वो Azad Engineering IPO का Allotment Status चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर जिस तरीके से हमने पहले पिछली वीडियो में बताया था Azad Engineering IPO के बारे में पूरी जानकारी दी थी, उसमें आपको कंपनी की डिटेल के साथ में कंपनी के फंडामेंटल बताए थे कि कंपनी के फंडामेंटल किस तरीके से कितना अच्छा उछाल यहाँ पर देखने को मिला है। तो यहाँ पर तो आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पर विजिट करना है, जिस वेबसाइट पर अभी हमें इस वेबसाइट की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आप स्क्रॉल करोगे तो ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि किस तरीके से जो है वो Azad Engineering IPO का Allotment Status चेक कर सकते हो। उसके लिए आपको सबसे पहले Azad Engineering IPO के रजिस्ट्रार के पास जाना होगा। रजिस्ट्रार जो है वो के फिनटेक टेक्नोलॉजी यानी कि इस वेबसाइट पर जाना होगा। इस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको पैन कार्ड नंबर जो है वो एंटर करने होंगे और कैप्चा सॉल्व करके सबमिट पर क्लिक करना होगा, ठीक है। यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें तो इस वेबसाइट पर आपको जाना है के फिनटेक टेक्नोलॉजी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर अगर आपके पास है तो आप एप्लीकेशन नंबर से जान सकते हो, डीमैट अकाउंट से जान सकते हो और पैन कार्ड नंबर से जान सकते हो। तो यहाँ पर आपको simply PAN card number click करना है, आईपीओ सिलेक्ट करना है, पैन कार्ड नंबर सिलेक्ट करना है, यहाँ पर आपका जो पैन कार्ड नंबर है वो एंटर करना है, कैप्चा यहाँ पर जो ये नंबर लिखे हुए ये यहाँ पर लिखने हैं और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है, ठीक है। तो जब भी आईपीओ आएगा तो यहाँ पर जो है वो लिस्ट में उस कंपनी का नाम आ जाएगा, यानी कि Azad Engineering का नाम आ जाएगा। तो उसे सिलेक्ट करके आप सिंपल बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पर देख सकते हो।